नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पानी के बारे में, क्योंकि जल है तो कल है और Jal Hi Jeevan Hai। पानी के बिना आप रह सकते हैं? बिल्कुल नहीं। गर्मियों में तो बिल्कुल ही नहीं। हर दो दो मिनट में हमें कितनी तीखी प्यास लगती है और उस समय हमें क्या चाहिए होता है? ठंडा शीतल पानी। पानी के अलावा चाहे हम जूस पी लें, कोई भी शीतल पेय पदार्थ पी लें, पर जो प्यास हमारी पानी से बुझती है ना बच्चों, वो किसी भी चीज से नहीं बुझ सकती। तो जल के बिना हम जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते। तो पढ़ते हैं, Jal Hi Jeevan Hai। जीवन की मूल आवश्यकताओं में से एक पानी भी है। मूल आवश्यकताएं मतलब बच्चों, सबसे पहली आवश्यकताएं मतलब जिनके बिना हम जिंदा रह ही नहीं सकते, उसे कहते हैं मूल आवश्यकता। उनमें पानी सबसे एक है। कहा गया है कि Jal Hi Jeevan Hai। मनुष्य, पशु, पक्षी, पेड़ पौधे आदि सभी को जीवित रहने के लिए पानी की आवश्यकता होती है। हमारे शरीर में दो तिहाई भाग पानी ही होता है, है ना? पता है आपको कि हमारा शरीर जो है उसका दो तिहाई हिस्सा पानी है। पानी हमारी शक्ति बढ़ाता है। अगर थोड़ी देर के लिए भी हमें पीने के लिए पानी ना मिले तो हम बेचैन हो जाते हैं। हो जाते हो ना, स्कूल से आते ही कितनी प्यास लगती है और वहीं से चिल्लाना शुरू कर देते हो, मम्मा प्लीज पानी दे दो, बहुत प्यास लगी है, जल्दी लाओ जल्दी लाओ, इतना शोर मचाते हो। हमें पानी के बिना कमजोरी महसूस होने लगती है। पानी पीने से शरीर से पसीना निकलता है और पेशाब भी खूब आता है। इस तरह पानी शरीर की सफाई भी करता है पसीने के माध्यम से बच्चों, और हम जो, अ, बाथरूम जाते हैं बार-बार, उसके जरिए हमारे शरीर में जो गंदे पदार्थ होते हैं वो बाहर आ जाते हैं। प्रतिदिन हमें आठ दस गिलास पानी पीना चाहिए। पानी भोजन पचाने में सहायक होता है। जो खाना हम खाते हैं उसको डाइजेस्ट भी तो होना चाहिए ना खाने को, तो पानी उस भोजन को पचाने में बहुत सहायक होता है। खाया हुआ भोजन पानी के साथ घुल जाता है। खाना खाने के तुरंत बाद पानी पीने से बचना चाहिए। हमें सदा स्वच्छ जल पीना चाहिए। क्या कह रहे हैं कि जब हम खाना खाते हैं तो उसके तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए और हमें हमेशा साफ स्वच्छ जल ही पीना चाहिए। स्वच्छ जल की पहचान यह है कि इसमें कोई रंग नहीं होता, साथ ही इसमें कोई गंध तथा स्वाद भी नहीं होती है। पीने के पानी को उबालकर ठंडा कर लेना चाहिए और पानी को छान लेना ठीक रहता है। मतलब अगर पानी साफ आपको नहीं लग रहा है तो आप पानी को बॉईल कर सकते हैं, उबाल सकते हैं और पानी को छान करके भी बच्चों साफ किया जा सकता है।
इस प्रकार पानी शुद्ध और पीने योग्य बन जाता है, मतलब पीने लायक हो जाता है। हमारे देश में पेयजल की बहुत कमी है। बहुत से गांवों में तो प्रायः कुओं और तालाबों का पानी पीने के काम में लाया जाता है। यह पानी अधिकतर दूषित होता है। मतलब हमारे घर में तो क्या होता है, पानी की सप्लाई होती है, नलों में पानी आता है, हम आराम से वो पानी भर करके मटकों में, बाल्टियों में रख लेते हैं। पर बच्चों, बहुत से गांव ऐसे हैं जहां पर केवल कुएं और तालाब ही पानी के स्रोत हैं, साधन हैं, जिनके जरिए लोग पानी भर करके लाते हैं। अब कुएं और तालाब को ढका तो नहीं जा सकता ना, तो इसलिए उनमें जो पानी होता है वो दूषित यानी गंदा पानी होता है। इसे पीने से लोग बीमार हो जाते हैं। नगरों में नलों से आने वाला पानी शुद्ध और पीने योग्य होता है। कुओं व तालाबों का पानी प्रायः दूषित होता है। इसे उबालकर और छान कर ही पीना चाहिए। देखो, गांव में रहने वाले लोगों को कितनी मेहनत करनी पड़ती है, अपने घर से कितने किलोमीटर दूर कुओं तक जाना पड़ता है, वहाँ से पानी सर पर उठाकर लाना पड़ता है, फिर उसे उबालना पड़ता है, फिर छान करके वो पीने योग्य बनता है। और हम कितने आराम से घर बैठ करके कितना ढेरों पानी बर्बाद करते हैं। पीने के लिए एक गिलास पानी लेते हैं, पर उसे आधा पीते हैं और आधा बिखेर देते हैं। पानी पीने के अलावा कपड़े धोने, नहाने, भोजन पकाने तथा सफाई आदि करने में भी अनेक प्रकार के कामों में पानी प्रयोग किया जाता है। बहुत से उद्योग धंधों को चलाने में भी इसकी आवश्यकता पड़ती है। दिन भर हमें पानी चाहिए होता है बच्चों, केवल पीने के लिए नहीं बल्कि घर के छोटे मोटे कामों के लिए भी। और जो हम कल कारखाने चलाते हैं, जो फैक्ट्रीज चलती हैं, उनमें भी पानी की आवश्यकता होती है। बाग बगीचों और खेतों में भी पानी दिया जाता है। बिना पानी के तो हमारे पौधे कितने सूख जाते हैं, देखा है ना आपने। एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि पानी से बिजली भी बनती है बच्चों, इसलिए हमें इसका किसी भी स्थिति में दुरुपयोग नहीं करना चाहिए, मतलब पानी को व्यर्थ नहीं करना चाहिए। आप लोग पानी बहुत ज़्यादा व्यर्थ करते हैं। कोई अपना व्हीकल धो रहे हैं तो लगातार पाइप से पानी ढुले जा रहा है, बहे जा रहा है, पर आप उसकी चिंता करना भूल जाते हैं। इससे पानी क्या होता है, व्यर्थ ही बहता रहता है। सार्वजनिक स्थानों में भी पानी पीने के बाद कुछ लोग टोंटी को खुला ही छोड़ देते हैं। टोंटी मतलब जो नल होता है, टैप होता है, उसे खुला छोड़ जाते हैं। यह उचित नहीं है बच्चों। हमें पानी की हर बूंद की कीमत समझनी चाहिए। तो बच्चों, आज से ध्यान रखें, नहाने के लिए पानी उतना ही यूज़ करें जितना हम कम से कम उपयोग कर सकते हैं। पीने के लिए उतना ही पानी लें जितनी आप उसको अपने अंदर ले सकते हैं। बाकी का पानी व्यर्थ न गंवाएं। कपड़े धोने में, बर्तन धोने में सीमित पानी का उपयोग करें, क्योंकि पानी है तो हमारा जीवन है, जल है तो कल है।